कि भाई प्लस पे, UNACADEMY PLUS पे बैचेस स्टार्ट हो गए हैं, डेट आ गई है, ठीक है। तो जो tenth to eleventh moving student है, tenth to eleventh moving students है, उनके लिए इमर्ज बैच स्टार्ट होने जा रहा है, जो कि Class 11th का बैच है, और ये हो रहा है थर्टीएथ मार्च से। ठीक है बच्चों, कब से हो रहा है? थर्टीएथ मार्च से। तो इलेवेंथ क्लास का जो बैच है वो हो रहा है थर्टीएथ मार्च से। ठीक है बच्चों, प्लस के पैनल पे, ठीक है ना, प्लस पे। और जो सर लोग हैं आपको बहुत बेहतरीन तरीके से पढ़ाएँगे। अभी जो ये बैचेज स्टार्ट हो रहे हैं इनमें आपको मैथ्स विनीत लुम्बा सर पढ़ाएँगे, ठीक है ना, और केमिस्ट्री में काशिफ आलम सर और कपिल राणा सर हैं, फिजिक्स में पढ़ाऊँगा। क्या बच्चों, तो इलेवेंथ का बैच की डेट आपको पता चल गई है, अनाउंसमेंट हो चुका है। इनफैक्ट वेबसाइट पे आप रजिस्टर भी कर सकते हो, पूरी डिटेल जान लो, फीस वीस जान लो, UNACADemy ऐप डाउनलोड करके, ठीक है ना, और एडमिशन लेना शुरू कर दो बच्चों। एडमिशन लेते टाइम nkc sir करके कोड जरूर डाल देना। सेकंड, इवॉल्व बैच, यानी कि इलेवेंथ से twelfth moving student, eleven to twelfth moving जो स्टूडेंट है उनके लिए इवॉल्व बैच स्टार्ट हो रहा है। कौन सा? इवॉल्व बैच। और ये कब से हो रहा है? ट्वेंटी एट्थ ऑफ मार्च से। कब से? Twenty eighth of March. Twenty eighth March से स्टार्ट हो रहा है बच्चों, eleven to twelfth moving student के लिए इवॉल्व बैच, Class 12th का जो बैच है, ठीक है ना, प्लस पे। समझ गए? चलो, और इसमें भी आपको मैं फिजिक्स पढ़ा रहा हूं, मैथमेटिक्स आपको विनीत सर पढ़ाएँगे, और केमिस्ट्री में कपिल राणा और एम के सर, ठीक है ना। अभी पैनल पे एक दो लोग और आ सकते हैं, बट ये तो मतलब फिक्स है, ठीक है ना, एक दो लोग और आ सकते हैं पैनल पे, ठीक है ना, बट ये तो डिसाइडेड है बच्चों। बहुत बेहतरीन तरीके से डिजाइन किया हुआ, अपन लोग बहुत मेहनत से आपको पढ़ाएँगे पूरा साल, और प्लस तो आप जानते ही हो, ठीक है ना, वहाँ बिल्कुल मजाक नहीं होता, इरेगुलरिटीज नहीं होती, सब चलता है बहुत बेहतरीन तरीके से, ठीक है। ओके, <clears throat> एक्सेल बैच, जो ट्वेल्थ पास स्टूडेंट है, जो इस बार ट्वेल्थ का बोर्ड दिया है जिन्होंने, और जिन्होंने डिसाइड कर लिया है कि हमें तो ड्रॉप लेना है, ठीक है ना, तो उन ट्वेल्थ पास बच्चों के लिए, ठीक है ना, ट्वेल्थ पास बच्चों के लिए ये बैच स्टार्ट हो रहा है एक्सेल। कौन सा बैच स्टार्ट हो रहा है? एक्सेल, ये रहा, और ये हो रहा है ट्वेंटी एट्थ ऑफ मार्च से, ठीक है बच्चों, कब से स्टार्ट हो रहा है? ट्वेंटी एट्थ ऑफ मार्च से। तो ये यहां पे सेकंड अनाउंसमेंट था, ट्वेंटी एट्थ ऑफ मार्च से स्टार्ट हो रहा है बच्चों, ट्वेल्थ पास के लिए ड्रॉपर्स बैच। कौन सा? ड्रॉपर्स बैच, ड्रॉपर्स का बैच ट्वेंटी मार्च से स्टार्ट हो रहा है, एक्सेल। ठीक है बच्चों, सब कुछ बहुत बेहतरीन तरीके से डिजाइंड है और ये बैच ट्वेंटी मार्च से स्टार्ट होके दिसंबर एंड तक या जनवरी तक आपका पूरा सिलेबस करके आपको दे देगा, ताकि जेई मेंस का जो फर्स्ट अटेम्प्ट है उससे पहले पहले आपका सिलेबस हम पूरा कर देंगे इसमें। और इलेवंथ और ट्वेल्थ दोनों क्लासें होंगी इसमें, इलेवंथ प्लस ट्वेल्थ का कंप्लीट सिलेबस होगा, इलेवंथ और ट्वेल्थ का कंप्लीट सिलेबस होगा इसमें। ठीक है बच्चों, सर कोर्स कंप्लीट 2024 में इलेवन टू ट्वेल्थ होंगे, हंड्रेड परसेंट, हंड्रेड परसेंट। ये जो इवॉल्व बैच है ये कब से शुरू होगा? ट्वेंटी एट्थ ऑफ मार्च से। और मैंने लास्ट ईयर, इस साल तो इवॉल्व मैंने अलग से पढ़ाया न्यूटन बैच करके, लास्ट ईयर मैंने थर्टी फर्स्ट ऑफ अगस्त तक खत्म कर दिया था सिलेबस, लेकिन मैं अगस्त का प्रॉमिस ना करके थर्टीएथ सितंबर तक फिनिश कर दूंगा, फिनिश। अप्रैल, मई, जून, जुलाई, अगस्त और सितंबर, सिक्स मंथ में आपका सिलेबस खत्म हो जाएगा इसमें इवॉल्व बैच में। सर उसके बाद क्या हम खाली हो जाएंगे? बेटा खाली कोई नहीं होता, उसके बाद रिवीजन होता है, ठीक है ना, रिवीजन होता है इलेवेंथ का, क्योंकि आप लोगों की इलेवेंथ वेस्टेड भी तो है, बहुत सारे लोगों की इलेवेंथ वेस्टेड है, उनके लिए भी मुझे कुछ ना कुछ करना पड़ेगा उसमें, ठीक है ना। अगर इलेवेंथ वेस्टेड है आपकी, ठीक है ना, तो वो रिवीजन यहां पे होगा, वो वाला रिवीजन यहां पे होगा, वो थर्टीएथ सितंबर के बाद देखा जाएगा, ठीक है ना, क्योंकि बेटा फिर बोर्ड की भी तो तैयारी करनी है आपको, बोर्ड की तैयारी भी करनी है, तो थर्टीएथ सितंबर तक हम इसको फिनिश कर ही देंगे। मतलब मैं फिजिक्स की बात बता रहा हूं, मैं फिजिक्स की बात बता रहा हूं, ठीक है ना। केमिस्ट्री में भी दस पंद्रह दिन आगे पीछे होता है, मैथ में भी ऑलमोस्ट सेम टाइम पे खत्म हो जाता है, अगस्त सितंबर एंड तक खत्म हो जाएगा ये इवॉल्व बैच। इलेवेंथ का तो सब कुछ मैं दोबारा करवाऊंगा आपको, और अगर आपने सब्सक्रिप्शन एक बार ले लिया है वन ईयर का UNACADemy का, तो आप इलेवेंथ का भी कर सकते हो, ट्वेल्थ का भी कर सकते हो, आप फ्री हो। तो ट्वेल्थ वालों के लिए बीच बीच में रिवीजन क्लासेस लगती रहेंगी इवॉल्व बैच में, इसमें रिवीजन क्लासेस लगती रहेंगी, बीच बीच में रिवीजन की क्लासेस जो है इसमें लगती चली जाएंगी। तो ये आपका सेकंड अनाउंसमेंट था। ओके, और क्या पूछ रहे हो बच्चों?